हमारे जवान शहीद हुए हैं, कब उनकी जो शहादत है उसका बदला लिया जाएगा। आज सदन में सर्वदलीय बैठक हुई, उसी के पुलवामा के लिए जो वहाँ बातचीत हुई, उसी के साथ आज वहाँ क्या बातचीत हुई, हमारे साथ अभी टीडीपी के नेता राम मोहन नायडू जी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि सर्वदलीय बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई, क्या कुछ मुद्दे अहम रहे। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार।
सर, आज सर्वदलीय बैठक हुई तो क्या कुछ मुद्दे वहाँ अहम रहे आज?
एक मुद्दा तो यही था कि एक साथ खड़े होने की जो बात थी उसको दोहराया गया है। सारे पार्टी, सारे दलों के नेता जो भी आए हैं, सब अपनी बातें जो टेबल पर रखें। तो एक बात ज़रूर महसूस होता है कि इस इस टाइम में राजनीतिक बातें नहीं होनी चाहिए। आपस में जो भी विभेद हैं, आपस में जो भी डिफरेंसेस हैं, उन सबको अलग रखकर उसके ऊपर उठकर हमारे देश की जो एक भावना है उसके साथ हमें जाना चाहिए और इसको स्ट्रांगली एक जवाब देना चाहिए। जो भी ये इस इस आतंकवाद के जो कारण है उन सबको एक समाधान तो ज़रूर देना चाहिए। ये बात ज़रूर सबने बोली है।
सर, इस बैठक में क्या कुछ समाधान निकला आज?
इसी बात का एक रेजोल्यूशन भी हमने निकाला है कि अगर केंद्र सरकार इस इस आतंकवाद को मिटाने के लिए कोई भी अगर कदम उठाते हैं तो ज़रूर हम सब उनका साथ देंगे। और उसके बावजूद भी और हमने ये भी रिक्वेस्ट किया कि आगे भी एक और मीटिंग होना चाहिए और जिसमें प्रधानमंत्री भी मौजूद हो, क्योंकि वो निर्णय लेने वाले तो सबसे पहले वो हैं, तो वो बैठने चाहिए। और वो राय लेने के लिए भी हमारे नेता जो हैं सारे दलों के, हम तो फ्लोर लीडर्स हैं आज जो मौजूद थे, तो नेताओं को भी बुलाकर उनके भी राय लेकर एक सख्त निर्णय लेने की ज़रूरत है। तो वो राय भी हमने गृह मंत्री जी को बताया, उन्होंने बोला इसके ऊपर सोचेंगे और ज़रूर एक और मीटिंग भी रखेंगे इसके ऊपर।
सर, अभी सभी देशवासी जो है भड़के हुए हैं, सभी के दिल में बदले की आग है। तो जैसे कि आपने बताया प्रधानमंत्री जी मौजूद नहीं थे, तो क्या उनकी गैर मौजूदगी का कोई फर्क पड़ा बैठक में? कि अगर वो मौजूद होते तो कुछ एक बड़ा निष्कर्ष निकल के आता?
ज़रूर कमी तो महसूस होती है प्रधानमंत्री जी ना होने के कारण, पर देखिए हम ये टिप्पणी नहीं करना चाहते कि क्या ये इस तरह के राजनीतिक बातें इस समय में करना उचित नहीं है। फिर भी इसलिए एक सुझाव की तरह हमने बोला है कि उनको एक बैठक ज़रूर बुलाने चाहिए जिसमें प्रधानमंत्री जी भी हो। अगर वो रहते तो माहौल की जो सीरियसनेस है वो भी बढ़ता है, और जो अगर हम राय बोल, जो भी हम सुझाव देते हैं अपने पार्टी की तरफ से, अपने नेताओं की तरफ से जो बातें हम लेके आते हैं, तो उनके ऊपर एक सीरियसनेस आता है कि आगे के कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। कि जैसे कि देखिए आज के मीटिंग में फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, आगे हम हम क्या किस तरह से कदम लेना चाहिए, उसके ऊपर कुछ चर्चा ही नहीं हुई आज।
मैं दीपा राणा, कैमरामैन गौरव के साथ, दिल्ली संसद भवन।
आप देख रहे हैं Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।